है फ्रेंड वेलकुम तो मैं चैनल एबी रॉक्स टीम तो गाइस कैसे हो आप सब तो अभी एक मैच एड हुआ है मतलब काफी देर हो चुकिया और मैं तब से अनलाइज कर रहा था जिसका नाम जो की है स्वेडिश लीग का गोडबर्क वॉर्स एई-एस के मैच मैच होने वा है आज का क्या हुआ ना एक्शली नाइट जो वीडिंग होई उसके मैरे मलब सुभा और वह पोस्ट किया रिजल्ट है और जो आज दो यूरोपें टीटन भी बहुत अच्छे लेकिन तीसा यूरोपें टीटन मैंने ओपन दिया था वह हो गया अबंड तो गाइस देखते तो मैं बात करूँगा सबसे पहले गाइस यहां पे पहले गोल कीपर की जिसका ना मैं बुडी मेर जैनोसविक तो यह प्लेयर जो आप देख रहे हैं यह एक नॉर्मल प्लेयर है मतलब ऐसा नहीं की भाई यह कर देगा वो कर देगा एक्शली इनके पास सिरफ दो ही प्लेयर की वापसी करवाएं और आगे से बात करूँगा इसमागर डिफेंडर की तो इए इंवा इतना खास प्लेयर तो नहीं है लेकिन डिफेंडिंग पॉजीशन प्लेयर की बहुत अच्छी है मतलब अगर एए यह जीते उससे मतलब बाद में रहेगा लेकिन इस प्ले इस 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 प्लेयर काफी जहाता होँगे ओर आगे से मेक्स प्लेयर की जादा हLP करूवाला हुज अगे से मेक्स प्लेयर की आपको प्लेयर को अपको थीछूब परक्षाप करूएस अगे क्या रहते है कि यहां पे कुछ चेंजिस करेंगे क्योंकि गाइस मैं आपको पहली बोला है कि प्रॉपर टीम जो पोस्ट होगी वो लाइनप के बाद टेली ग्राम चैनल में आएगी यह टीम अउनली एक पुराने रेकॉर्ड से बनाई गई है तो आगे से बात गूरू मिट मिट फिल्टर की आस लूँगा एम हेंसिक को मैरक हेंसिक मुझे बहुत बरोस है दिखने में आपको मिट फिल्टर लग रहा होगा लेकिन मैं आपको एक प्लेयर बताता हूँ अगर आप ना फेंटेसी खेलते हो तो अगर आप मैंचेस्टर उनाइटी टीम को जानते हो तो साकू के रिकॉर्ड इतना अच्छा नहीं है मनलग आप सोच रहें इसको लेने की तो थोड़ा रिस्क है अगर आप चाहें तो इसकी जगह ट्राइ कर सकते हैं एन बहुई को बात करूं और आगे से बात करूं नेक्स पिर किसकरा मैं एस तरन तो सिमन तरन यहा पर अच्छ देखा एक-एक मैच में तीन-तीन दो-दो गोल इसने आम कर रखे हैं इस सीजन में भी और पिछले सीजन में भी क्यूकि इनका लास्ट मैच सेकंड लास्ट मैच तीन एपरेल को खेला गया था इन दोनों टीम के बीच नहीं था वो किसी ओर टीम का था एच गौटियम के ब मिलता हूं अगली वीडियो में बबाई